हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का NCERT ZONE में। घटना चक्र आई दृष्टि हम डिस्कस कर रहे हैं, टेंथ जैन 2024 तक का है। ये मैगजीन भले ही हिंदी में है, लेकिन हमारा जो मेन फोकस होता है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में होता है कि आपको अगर इंग्लिश मीडियम से भी हो तो आपको कोई इशू ना हो, इसीलिए हम ऐसे करेंगे कि आपको इंग्लिश में हो या हिंदी में हो कोई इशू नहीं आएगा। तो चलिए, ये सेकेंड वीडियो है national current affairs का। ऑलरेडी एक वीडियो आ चुका है, हम 26 नंबर पेज तक डिस्कस कर चुके हैं, 18 से 25, 18 से 26 तक, क्योंकि शुरू का 18 है जो सिंगल लाइन वाला है। सिंगल लाइन वाला आप तब करना ना एक बार ये सब कंप्लीट हो जाए, क्योंकि इसी सब का वो सिंगल सिंगल लाइन में दे दिया होता है, तो उसके बाद आपको करने की ज़रूरत ही नहीं होगी। बस एक बार देखते देखते लेना, बस वो रिवीजन के लिए होता है। पहला current affairs हम लोग 27 नंबर पेज पे देख रहे हैं। क्या है? आयुर्वेद ज्ञान नैपुण्य पहल। आयुर्वेद ज्ञान नैपुण्य पहल, इसका शॉर्ट फॉर्म देखें तो क्या होता है? शॉर्ट फॉर्म है अग्नि। शॉर्ट फॉर्म क्या है? अग्नि, यानी आयुर्वेद ज्ञान नैपुण्य इनिशिएटिव। क्या है इसमें देखो, एक एक लाइन में समझो कि अगर कोई आयुर्वेद में इनोवेशन करता है ना, तो उस, उस इनोवेशन के बारे में लोगों को जागरूक करना कि हाँ ये इनोवेट इन्होंने किया है, क्योंकि अभी तक मान लो कोई ऐसी बीमारी है, उस बीमारी का अभी तक आयुर्वेद में इलाज नहीं था, किसी आदमी ने खोज निकाला, तो उसके, उसकी खोज को लोगों तक पहुंचाना यही है। तो मेन इसके तहत क्या, किसको बढ़ावा दिया जा रहा है? इनोवेशन को, यानी नवाचार को बढ़ावा दिया जा रहा है। और देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि बहुत सारे पंजीकृत डॉक्टर है भारत में, तो जो मेनली दो चीज़ से, दो चीज़ से वो इलाज करते हैं। एक है आयुर्वेदिक फॉर्मुलरी और एक भारत की भेषज संहिता, यानी फार्माकोपिया ऑफ इंडिया और आयुर्वेदिक का जो फॉर्मूला है, इसी के हिसाब से इलाज करते हैं। लेकिन अगर कोई इनसे हट के इलाज किया और उसके पास प्रूफ भी है कि हम ऐसे इलाज किए और इस बीमारी को भी ठीक किए जिसका अभी तक इलाज नहीं था, तो उसी के बारे में लोगों को अवेयर करना। तो अग्नि अगर वर्ड आया, अग्नि, अग्नि याद रखना। अब ये लॉन्च किन्होंने किया है? सी सी आर ए एस, यानी central council for research in Ayurvedic science, यानी केंद्रीय आयुर्वेदिक विज्ञान अनुसंधान परिषद, न्यू दिल्ली में किया है। ये ध्यान रखना, बस इतना ही याद रखना है। अब समझिए, एक नया चीज है, सिंपल समझो, आईपीसी ने किसको बनाया है? आईपी को बनाया है। क्या बत-, हम बोला है आईपीसी, यानी इंडियन फार्माकोपिया कमीशन, यानी भारतीय वेद संहिता आयोग।
इसने क्या बनाया? आयोग ने क्या बनाया? भारतीय भेषज संहिता बनाया। मतलब आयोग ने क्या बनाया? आईपी बनाया। कमीशन, देखो वर्ड सेम ही है, आईपीसी ने आईपी बनाया है, इंडियन फार्माकोपिया बनाया है, सिंपल। ये क्या है? देखो भारत में जो भी दवाई बिकती है या जो निर्माण किया जाता है उसके मानक इस, मतलब उसका स्टैंडर्ड है कि भाई ये ऐसे बनती है, इस स्टैंडर्ड के किताब, इस स्टैंडर्ड इसका ये है, ठीक है ना। तो अब हुआ पहली बार क्या हुआ, पहली बार क्या हुआ, एक पीडीजी होता है समूह। पीडीजी का मतलब होता है फार्माकोपियल वार्ता समूह, यानी फार्माकोपियल डिस्कशन ग्रुप। ये पहली बार इसका मीटिंग ना भार, तीन जगह से अलग हुआ। पहले कहाँ होता था? या तो अमेरिका, या तो यूरोप, या तो जापान। इसके अलावा पहला बार इनसे बाहर मीटिंग हुआ, वो हुआ हैदराबाद में, ठीक है। और हैदराबाद में हुआ। यहाँ पे यार जो भारत का जो आयोग है ना, भारत का जो आयोग है ये वाला आईपीसी, आईपीसी जिसने आईपी बनाया उसको इसका अस्थाई मेंबर नियुक्त कर लिया गया। क्या कर लिया गया? अस्थाई मेंबर नियुक्त किया गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। उसके अलावा डब्ल्यू एच ओ इस पीडीजी ग्रुप का क्या है? ऑब्जर्वर स्टेटस मिला है। W, W H O world health organisation यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन को पर्यवेक्षक का दर्जा मिला है इसमें। क्लियर? इससे क्या होगा? पीडीजी में आईपीसी के शामिल होने से अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भारतीय भेषज संहिता की दृश्यता में उल्लेखनीय वृद्धि होगी कि भारत के स्टैंडर्ड को लोग ज़्यादा तवज्जो देंगे अब, ठीक है। अब अगला current affairs क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। समरक्का सरक्का, ये माँ बेटी की जोड़ी है, समरक्का और सरक्का है, ये माँ है ये बेटी है। एक्चुअली हुआ क्या, एक ये लोग जनजाति है, ठीक है ना। एक बार क्या हुआ, ककातिया रूलर था, ककातिया रूलर की बात करते हैं बारहवीं शताब्दी में सूखा आ गया। सूखा आने के बाद भी ककातिया रूलर बोलता है कि भाई आपको टैक्स देना होगा। तो ये दोनों माँ बेटी ने अपने ट्राइबल, अपने जनजाति के लिए लड़ा कि नहीं हम टैक्स नहीं देंगे। इसी के कारण इनको याद करने के लिए एक मेला मनाया जाता है, हर दो साल में मेला होता है। कौन सी जनजाति मनाती है? कोया जनजाति मनाती है। ये एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय मेला है, एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय मेला है और हर दो साल में होता है। उसके अलावा कुंभ मेला के अलावे नॉर्मल मेला भी, भी कुंभ मेला के अलावे ये दूसरा सबसे बड़ा मेला है, ठीक है ना। जनजातीय में तो एशिया का सबसे बड़ा मेला है, नॉर्मल सब सारे मेला को मिला ले तो ये कुंभ के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा मेला है। क्लियर, इतना याद रख सकते हो। कहाँ पे मनाया जाता है? तेलंगाना में मनाया जाता है। कहाँ पे? एक गांव है, बहुत इंपॉर्टेंट गांव, मेदाराम गांव। कहाँ पे? मेदाराम गांव। और यहाँ पे एक यूनिवर्सिटी बनाई गई है, केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय, इसी तेलंगाना के किस जिले में? मृदगुलु जिले में, मुलुगु जिले में, मुलुगु जिले में। तो ये मेन न्यूज है कि क्या बनाया गया, एक यूनिवर्सिटी बनाया गया, यूनिवर्सिटी बनाया गया, केंद्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय बनाया गया, तेलंगाना के मुलुगु जिले में बनाया गया। और इसी जिले के एक गांव में ये मेला बनाया जाता है जिसका नाम है मेदाराम गांव। क्या है? मेदाराम गांव। क्लियर। अब चलिए, इसके अलावा कुछ भी नहीं याद करना है, जो जो पॉइंट था मैंने बता दिया। अब travel for life, travel for life, देखो मिशन लाइफ तो आपको पता ही है, एक, एक जन आंदोलन है कि लोगों में अवेयरनेस फैलाने के लिए कि आप व्यक्तिगत रूप से या सामाजिक रूप से कुछ ऐसा काम करो ना जो मतलब ऐसा लाइफस्टाइल अपना लो जो इन्वायरमेंट के लिए फ़ायदेमंद हो, इन्वायरमेंट के खिलाफ नहीं हो। तो सबसे पहले इसके बारे में सर्वप्रथम मोदी जी ने कहाँ पे बोला, 1 नवंबर 2021 को ग्लासगो में, ग्लासगो में जब सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स हो रहा था, कहाँ पे? सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स में। अभी सी ओ पी ट्वेंटी एट कहाँ पे हुआ? दुबई में हुआ, ये भी बात याद रखिएगा। उसके बाद इसके लिए सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स में तो हुआ, उसके बाद इसको फाइनल रूप से भारत में कब कहाँ पे अपनाया गया? एकता नगर गुजरात में, जहाँ पे स्टैचू ऑफ यूनिटी है, वहाँ से मिशन लाइफ का औपचारिक शुभारंभ किया गया, ठीक है। और वर्ष 2028 तक, 2028 तक क्या है, न्यूनतम जो 80% गांव, गांव या और स्थानीय शहर निकाय है ना, अर्बन लोकल बॉडी, उनको इन्वायरमेंटल फ्रेंडली बनाया जाएगा। बोल रहा है 2028 तक अर्बन लोकल बॉडी और पंचायत को इन्वायरमेंटल फ्रेंडली बनाया जाएगा 2028 तक। क्लियर। उसके अलावा भारत लाइफ को अपने राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित जो एनडीसी है, नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन, भारत अच्छा काम कर रहा है इसमें, ठीक है। उसमें, अ, ल-, भारत लाइफ को अपने राष्ट्रीय में शामिल करने वाला पहला देश बन गया। ये भी जरूरी है कि लाइफ जो है, लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, उसको एनडीसी में ज्वाइन इंक्लूड करने वाला भारत पहला देश बन गया है। उसके अलावा एक और चीज़ याद रखिएगा, एक और कार्यक्रम है पर्यटन मंत्री, ध्यान देना, पर्यटन मंत्री, टूरिज्म मिनिस्टर। उसके अलावा टूरिज्म मिनिस्टर भारत सरकार ने विश्व पर्यटन दिवस के अवसर पर भारत मंडपम नई दिल्ली में ट्रेवल फॉर लाइफ कार्यक्रम को वैश्विक रूप से, मतलब ट्रेवल फॉर लाइफ, ध्यान देना, ट्रैवल फॉर लाइफ यानी अब ट्रैवल भी करेंगे ना तो इन्वायरमेंटल फ्रेंडली चीज़ों से करेंगे, इस पे मेन फोकस किया जा रहा है। अब इस कार्यक्रम के अवसर पे कौन-कौन थे? केंद्रीय पर्यावरण मंत्री, इन्वायरमेंट मिनिस्टर, उसके बाद United Nation, world tourism organisation W T O और यू एन ई पी, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, ठीक है। उसके बाद travel for life mission life के अंतर्गत पर्यटन क्षेत्र के लिए एक क्षेत्रीय कार्यक्रम। देखो मिशन लाइफ तो हमने बोल दिया, लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, इसके लिए अलग अलग एरिया में एनवायरनमेंट फ्रेंडली काम करना होगा ना, इसलिए इसका एक छोटा सा प्रोग्राम है ट्रेवल फॉर लाइफ, ठीक है।
मेन फोकस क्या है? National strategy for sustainable tourism. कि टूरिज्म क्या हो, सस्टेनेबल है, ऐसा नहीं बहुत ज़्यादा आपका, अ, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज हो जा रहा है बहुत, ठीक है ना। तो मेन फोकस इस पे किया जा रहा है कि ऊर्जा पे फोकस, वाटर पे focus, say no to single use plastic, reduce waste, उसके बाद empower local business and communities, उसका respect local culture and heritage, consume local foods, conserve natural heritage, ये सब फोकस किया जा रहा है, ठीक है ना। इसके लिए देखो इसके अंदर ट्रेवल फॉर लाइफ है ना, उसके अंदर ऑलरेडी दो प्रोग्राम है, एक है स्वच्छता के लिए और दूसरा है ग्रामीण पर्यटन, पर्यटन के लिए। स्वच्छता के लिए, ग्राम, अ, ग्रामीण पर्यटन के लिए। यहाँ पे 108 पर्यटन स्थलों को चुना गया है। अब अगला सर्वश्रेष्ठ पर्यटन ग्राम प्रतियोगिता, तो देखो बेस्ट टूरिज्म विलेज कंपटीशन हुआ, इसमें कई विलेज को पुरस्कार दिया गया, यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे समझो। स्वर्ण स्वर्ण श्रेणी में पुरस्कृत पुरस्कार गांव एक है दावर जो कि बांदीपुरा में, बांदीपोरा में जम्मू एंड कश्मीर। इन सबको क्या मिला है? स्वर्ण ही मिला है। दावर है, समरोली है, रेयक है, कंथालूर है और मंडपा है, ठीक है। ये उतना ध्यान नहीं रखो, बट ये ध्यान रखना सिल्वर में यूपी का एक ग्राम है जिसका नाम है कुरौना ग्राम। क्या नाम है? कुरौना ग्राम। अब अगला current affairs, अगला है भारत ऑर्गेनिक्स ब्रांड। देखो भारत ऑर्गेनिक्स ब्रांड खोला गया है, देखो यहाँ पे समझो, यहाँ पे देखो, देखो हुआ क्या, एक संगोष्ठी हुआ, मतलब मीटिंग हुआ, सिंपल मीटिंग। राष्ट्रीय सहकारी organics limited N C O L, national cooperatives organic limited, national cooperatives organic limited, इन्होंने क्या किया है, न्यू दिल्ली में, न्यू दिल्ली में एक नेशनल संगोष्ठी बैठाया, मतलब मीटिंग बैठाया। और इसी पे, इसी मीटिंग में क्या हुआ, केंद्रीय जो गृह मंत्री है और सहकारिता मंत्री है अमित शाह जी, इन्होंने भारत ऑर्गेनिक्स ब्रांड बनाया। कितने के छः उत्पाद बनाए, कितने उत्पाद बनाए, छः उत्पाद बनाए। और सभी ऑर्गेनिक जो उत्पाद है ना उसके लिए रिटेल आउटलेट की शुरुआत भी की गई, याद रखिए। Organic under one roof, organics under one roof. Main focus इस पे क्या किया जा रहा है, जो सबसे पहले एक चीज़ और याद रखिए, N C O L national cooperative organic limited, इसका मुख्यालय कहाँ पे, आनंद गुजरात में। क्या रखने हैं, आनंद गुजरात। मेन फोकस क्या है, कोऑपरेटिव सोसाइटी, तो आपको पता है कि एग्रीकल्चर के फील्ड में कोऑपरेटिव्स बनाना, ठीक है ना, ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर के फील्ड में कोऑपरेटिव्स, क्योंकि तभी तो सहकार से समृद्धि होगी, ये इंपॉर्टेंट फोकस है। बाकी कुछ ऐसा फैक्ट नहीं है जिसे एग्जाम में आ सके।
एकात्मा की मूर्ति, आपको पता है आदि शंकराचार्य किस चीज़ के के फॉलोअर थे? अद्वैत के, अद्वैत के, ठीक है। उसने क्या बोलता है, ये एकात्मा पे फोकस करते हैं, एकात्मा। इनका जन्म कहाँ पे हुआ? केरला के काल्डीग्राम में हुआ था और एक नंबूदरी ब्राह्मण परिवार में हुआ था। उसके अलावे चार जगह इनका मठ है। शंकराचार्य जी का मठ कहाँ कहाँ पे? श्रृंगेरी में है, ध्यान देना, श्रृंगेरी में है, पुरी में है, द्वारका में है और बद्रीनाथ में। श्रृंगेरी, श्रृंगेरी, पुरी, द्वारका और बद्रीनाथ। उसके बाद, उसके बाद एकात्मा इनके लिए मूर्ति बनाई गई, स्टैचू ऑफ वननेस नाम है उस मूर्ति का। कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में, ओमकारेश्वर में, ठीक है ना, ओमकारेश्वर में। और इसका अनावरण कहाँ पे किया गया? एक समारोह किया गया जिसका नाम है शंकर वर्तनम। और एक इस साथ में एक संग्रहालय भी ओपन हुआ जिसका नाम है अद्वैत लोक संग्रहालय। एक बहुधातु प्रतिमा है, कई सारे धातु से मिलकर बनाया गया है। एकात्म धान मेन फोकस किया गया है। और आदि गुरु शंकराचार्य की ये मूर्ति है तो हमको पता ही चल गया। खंडवा जिले में के पुनासा तहसील में मंधाता पर्वत पर स्थित है। टोटल 108 फीट है और ये चलने की मुद्रा में लगता है कि वो चल रहे हैं। ये प्रतिमा किस चीज़ का बना? मल्टी धातु है ना, तो कांसे, कांसे में कौन कौन मिला है? तांबा, उसके बाद कॉपर, तांबा, सॉरी तांबा का हिंदी है कॉपर, उसके बाद टीन, एस एन जिसको बोलते हैं, फॉर्मूला है, और शीशा यानी लेड से निर्मित है। उसके इसका कितना ऊपर वो बना है, स्टैंड वगैरह बना है, वो सब ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके अलावा इसका कॉन्सेप्चुअल स्केच किसने दिया था? वासुदेव कामत ने। कॉन्सेप्चुअल स्केच वासुदेव कामत ने। और मूर्तिकार कौन थे? भगवान रामपुरे, भगवान रामपुरे याद रखने। और भी भारत में मूर्ति है कई सारी, statue of unity Gujarat, Thiruvalluvar का तमिलनाडु, गोमटेश्वर प्रतिमा कर्नाटक, हनुमान मूर्ति नई दिल्ली, भगवान मुर्गन प्रतिमा तमिलनाडु, मुर्देश्वर की भगवान शिव की प्रतिमा कर्नाटक। उसके बाद स्टैचू ऑफ इक्वालिटी किनका है? बी आर अंबेडकर का है। बी आर अंबेडकर कहाँ पे बनाया जा रहा है? मैरीलैंड अमेरिका में बनाया जा रहा है। ये कितनी फीट है? 19 फीट की है और इसका नाम है स्टैचू ऑफ इक्वालिटी। भारत के बाहर देखो, भारत के बाहर बी आर अंबेडकर की सबसे ऊंची प्रतिमा है। और भी कई जगह पे आपको प्रतिमा मिलेगी। ये प्रतिमा एक्चुअली हैदराबाद में एक प्रतिमा है ना अंबेडकर जी की, उनकी कॉपी है, उनका रेप्लिका है। हैदराबाद में जो अंबेडकर की प्रतिमा बनी है वो कौन बना है? राम बी सुतार बना है, शिल्पकार है राम बी सुतार। वैसे राम बी सुतार और क्या बनाया पता है? स्टैचू ऑफ जो यूनिटी है, पटेल साहब की मूर्ति, उसको भी उन्होंने ही बनाया है, याद रखिएगा।
और तेलंगाना के तत्काल प्रधानमंत्री, जब ये है ना हैदराबाद में जब मूर्ति बनाई गई थी, किन्होंने बनाया? तेलंगाना के तत्कालीन मुख्यमंत्री चंद्रेश्वर राव ने भारत के स्थित बी आर अंबेडकर की सबसे ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया था। और ये किस चीज़ का बना है? कांस्य का। और कितना फीट है? 125 फीट। उसी का रेप्लिका बनाया जा रहा है अमेरिका में, अमेरिका के मैरीलैंड में। राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड का गठन किया गया। जिस तरह टी बोर्ड है, कॉफ़ी बोर्ड है, उस तरह हल्दी बोर्ड का। सबसे पहले हल्दी के बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, एक दो पॉइंट ध्यान रखिए। भारत हल्दी में सबसे बड़ा उत्पादक भी है, उपभोक्ता भी है और निर्यातक भी है। क्या क्या है? उत्पादक, उपभोक्ता और निर्यातक। और ये कितना टन था? 11.61 लाख टन था 2022-23 में, ठीक है। जो पूरे हल, जो दुनिया के हल्दी जो बिकता है ना, उसका 75% है। सबसे ज़्यादा हल्दी का उत्पादक कौन है? महाराष्ट्र, फिर तेलंगाना, फिर कर्नाटका, फिर तमिलनाडु, ठीक है। ये, ये मेन है, ठीक है। उसके बाद ये और या क्या रखना है, ये बनाया गया है, ठीक है। अभी हेडक्वार्टर वगैरह के बारे में नहीं लिखा है। देखो राष्ट्रीय हल्दी बोर्ड से के हिसाब से अगर भारत 2030 तक कितना करेगा, हल्दी निर्यात से इतना अनुमान कर कमाने का सोचा है, one billion dollar, one billion dollar सिर्फ हल्दी से। इसका हेडक्वार्टर कहीं नहीं लिखा है। जिंजीवेरसी एक पुष्पीय पौधा है, फ्लावरिंग प्लांट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। हल्दी एक फ्लावरिंग प्लांट है और एक सदाबहार और औषधीय गुण है, तो ये तो पता ही है। उसके बाद इसमें कई सारे चीज़ ऐसे मिलते हैं जो शरीर को फ़ायदा करता है, लेकिन इससे क्वेश्चन नहीं बनेगा। अब अगला क्या है? नारी शक्ति वंदन योजना अधिनियम। इस योजना का मत, इस स्कीम का क्या मतलब है पता है? इस स्कीम का मतलब है कि वुमेन को रिजर्वेशन मिले लोकसभा में और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में तीस प्रतिशत, तैंतीस प्रतिशत सीट पे कौन लगना चाहिए? वुमेन लड़नी चाहिए, ठीक है। क्लियर ना, कोई दिक्कत है? अब देखो कई लोगों ने, कई लोगों ने ऑलरेडी बात की हुई है इस पे। सबसे पहले ग्यारहवीं लोकसभा में किस पे बात की? एच डी देवगौड़ा साहब ने, ठीक है। उसके बाद दूसरी बार किसने? बारहवीं लोकसभा में अटल बिहारी वाजपेयी जी बात की है। पहली बार ग्यारहवीं में कौन? एच डी देवगौड़ा, फिर अटल बिहारी वाजपेयी, तेरहवीं में फिर अटल बिहारी वाजपेयी जी बात की है, ठीक है। तो एक जगह पास भी हो गया था बट वो पास नहीं हुआ था इसलिए याद नहीं। उसके बाद मनमोहन सिंह जी बात की है, लेकिन क्योंकि लोकसभा कोलैप्स हो गया था उस समय। अब तो समझे चार लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं, एच डी देवगौड़ा दो बार, वाजपेयी साहब, फिर एक बारी मनमोहन सिंह जी।
उसके बाद समझ लेते हैं, ये है एक सौ अट्ठाईसवां, इस एक सौ अट्ठाईसवां अमेंडमेंट बिल है, ध्यान देना एक सौ अट्ठाईसवां अमेंडमेंट बिल है। एक्ट कौन सा है? अधिनियम है एक सौ छवां। सिंपल पूछे एक सौ छवां अधिनियम किससे रिलेटेड है, ठीक है, एक सौ छवां अधिनियम है वुमेन के रिजर्वेशन से। किस चीज़ के रिजर्वेशन से? लोकसभा में और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में। क्लियर है। नारी शक्ति वंदना अधिनियम, ठीक है ना। मेजॉरिटी दो लोग जो थे ना, उन्होंने आ, मत खिलाफ में दिया कि उनका मन था नहीं, एक अस, असदुद्दीन ओवैसी और Syed Imtiaz Jaleel A I M I M के पार्टी के। राज्यसभा में तो सर्वसम्मति से। और ये देखो नया संसद भवन बनने के बाद ना इसका पहला विधेयक था, इसमें चाह महिलाओं की कितनी भागीदारी होनी चाहिए? 33%। लोकसभा में, राज्य विधानसभा में और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली के विधानसभा में। एज सच कुछ राज्यसभा की नहीं बात यहाँ पे हो रही है, याद रखिए, कोई क्वेश्चन घुमा सकता है, एक ऑप्शन ये भी दे देगा, ठीक है। इसमें कई सारे अमेंडमेंट किए गए, वो तो अमेंडमेंट होगा ही भाई, वो तो अमेंडमेंट नॉर्मल ही होगा। कई सारे एक्ट में अमेंडमेंट किया गया, 330 ए, 332 ए और 334 ए, ठीक है ना। तीन सौ, देखो 330 ए में जो किया जाएगा उसका मैं क्यों, क्यों, क्यों किया जाएगा कि लोकसभा में, लोकसभा से रिलेटेड है, है तो 330 ए, 332 ए किससे रिलेटेड है? यहाँ पे राज्य की विधानसभा से रिलेटेड है। और 334 ए यहाँ पे डिलिमिटेशन, तीन सौ चौंतीस ए के जोड़ने से माध्यम में ये ध्यान रख सकते हो। यहाँ पे परिवर्तन ये होगा कब? डेलिमिटेशन कमी, देखो ऐसा नहीं कि अगला जो चुनाव हो रहा है उसमें लागू हो रहा है, नहीं नहीं नहीं, पहले डेलिमिटेशन कमीशन बैठेगी जो 2026 में, उसके बाद ऐसा कुछ होगा, ठीक है। और इसमें जो जनगणना होगा, नया वाला जनगणना होगा, उसके प्रयोग के बाद बनेगा, तो ये अब इसमें टाइम है। अगला है आयुष्मान भव अभियान, तो एक नया अभियान चला है। तो ये तो सिंपल पता है, ये आयुष्मान हेल्थ जो मिशन था ना उससे रिलेटेड होगा, आयुष्मान भारत जो स्कीम था उससे रिलेटेड। तो पहले तो थोड़ा बेसिक चलते हैं, चलिए बे-, बेसिक करते हैं, प्लीज ध्यान रखना। सबसे पहले आयुष्मान भारत जो स्कीम आया था, मेन फोकस उसका क्या था कि यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज मिले, यानी सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज मिले, ठीक है, सार्वभौमिक स्वास्थ्य लोगों को। और एक किस नीति में है? राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 में आया। और एसडीजी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो नंबर 3 है, सस्टेनेबल गोल नंबर 3 है, उसको फुलफिल करने के लिए सस्टेनेबल गोल नंबर 3 क्या है? गुड हेल्थ एंड वेलबींग। देखो आयुष्मान भारत स्कीम के अंदर 4 पॉइंट है, पहले 2 पॉइंट था, फिर बाद में 2 पॉइंट और ऐड किया गया। एक है हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाना, क्या है? हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर।
यानी स्वास्थ्य एंड कल्याण केंद्र। सेकंड क्या है? प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना पीएम जय। उसके बाद प्रधानमंत्री भारत स्वास्थ्य अवसंचर अवसंचरा अवसंरचना मिशन, ठीक है ना, प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत हेल्थ और अवसं अवसंरचना का मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर पर फोकस किया गया। और Ayushman Bharat digital mission, digital mission. तो चार है ना, एक है अवसं अवसंरचना, जन आरोग्य और उसके पहले है हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर। अब आयुष्मान भव जो स्कीम है ना, उसका वर्चुअल माध्यम अभियान का शुरुआत कब किया गया? द्रौपदी मुर्मू जी ने गांधीनगर गुजरात से किया, वर्चुअली किया, याद रखिए, ठीक है। ये किस आधार पर आधारित है? आयुष्मान भारत इतना जो सफल हुआ है, जिससे बहुत ज़्यादा क्रांतिकारी परिवर्तन है, उसके कारण से। आयुष्मान भव अभियान को केंद्रीय किस मंत्री ने? हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर यानी केंद्रीय स्वास्थ्य एंड परिवार कल्याण मंत्रालय के द्वारा प्रारंभ किया गया। और ये राष्ट्रव्यापी स्वास्थ्य सेवा पहले याद रखिएगा। और ये मेन फोकस है कि आयुष्मान भारत गांव घर सब जगह पहुंचे, इसका कवरेज और ज़्यादा पहुंचे। इस अभियान को, आयुष्मान भव अभियान को प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना यानी आभा आईडी कार्ड निर्माण एवं गैर संचारी रोगों, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज, तपेदिक और सिकल सेल रोगों की जांच और प्रबंध से संबंधित सेवाओं के बारे में जागरूकता, मेन फोकस है कि बहुत से बीमारी के बारे में लोगों को पता नहीं, उसमें जागरूकता बढ़ाने के लिए है। ये कब से कब तक, देखो इस अभियान को 17 सितंबर 2023 से 2 अक्टूबर 2023 तक सेवा पखवाड़ा के दौरान लागू किया गया। मेन इसमें तीन घटक थे, एक है आयुष्मान आपके द्वार 3.0, आयुष्मान मेला और आयुष्मान सभा सभा। अब जो आरोग्य मंथन 2023 हुआ था, इसमें समझते हैं। 2023 में राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण की दो प्रमुख योजना में से एक प्रमुख वो ये पड़ाव था, ये याद रखिएगा। इसमें जो जन आरोग्य योजना था उसका पाँच साल पूरा है, डिजिटल का दूसरा दूसरा साल पूरा है। उसके बाद इन दोनों सफलता के उपलक्ष्य में राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने ना एक आरोग्य मंथन का कार्यक्रम चलाया, ये विज्ञान भवन में हुआ, ठीक है, ये बात थोड़ा ध्यान रख सकते हो। और एक और चीज़, सबसे ज़्यादा उपचार ट्रीटमेंट सबसे ज़्यादा बड़े राज्यों में केरल में हुआ, छोटे राज्यों में मेघालय में हुआ और यूटी में सबसे ज़्यादा पुडुचेरी में हुआ, ठीक है ना। और सबसे ज़्यादा अगर कार्ड बनने की बात करें तो सबसे ज़्यादा आसाम में बड़े राज्यों में, छोटे राज्यों में नागालैंड में, केंद्र शासित प्रदेश में जम्मू एंड कश्मीर में।
अगला है मिथुन, जो एक जानवर है, ये पर्वतों के पशु के बारे में जाना जाता है, cattle of the mountain, Bos frontalis इसका वैज्ञानिक नाम है, ये याद नहीं रखना है। पर्वतों का पशु है और ये बोविडे परिवार का सदस्य है, ये कैटल के कैटेगरी में आता है, ठीक है ना। कैटल एवं भैंसों का दूरस्थ मतलब डिस्टेंट रिलेटिव है, ठीक है। और ये जो जंगल गौर है ना, जंगल गौर का पालतू रूप है, पालतू रूप है। ये कहाँ पे सबसे ज़्यादा पाया जाता है? नॉर्थ ईस्ट इंडिया में पाया जाता है और अरुणाचल प्रदेश में सबसे ज़्यादा मिथुन की संख्या है, ठीक है। और भारत में अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम में उष्ण वर्षा वन है, यानी ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के कारण यहाँ पे पाया जाता है। अब, अब किया क्या है, इसको खाद्य पशु का दर्जा दिया गया। इस पे क्वेश्चन पूछा गया था पिछले बार, बीपीएससी में एक बार पूछा गया था जब हिमालयन याक को दिया गया था, तो इससे पूछ सकता है कौन देती है, ये इंपॉर्टेंट है, food safety and standard authority of India, भारतीय खाद्य संरक्षा मानक प्राधिकरण यही देती है, याद रखना। उसके अलावा मिथुन डे भी मनाया जाता है। देखो कितना अजीब है, एक तरफ से मार रहा है, दूसरे डे, डे मना रहे हैं। आई सी ए आर मनाती है, राष्ट्रीय मिथुन अनुसंधान केंद्र, ठीक है ना, किस दिन? फर्स्ट सितंबर को। और मिथुन के मांस का नाम किस चीज से रखा है? वीसी नाम रखा है, वीसी, वीसी। उसके अलावा घरेलू पशु विविधता सूचना प्रणाली, domestic animal diversity information system में भी शामिल कर लिया गया है, याद रखना। ICAR national research centre on mithun भी की स्थापना भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के द्वारा 1988 में नागालैंड में किया गया, बहुत इंपॉर्टेंट, नागालैंड। देखो सांची जो है ना, सांची आपको क्या है, स्तूपा है, भारत का पहला सौर बिजली से चलने वाला शहर बन गया है, ठीक है। मध्य प्रदेश के किस जिले में? रायसेन जिले में। कहाँ पे? रायसेन जिले में है, ठीक है। उसके बाद सांची में स्तूप मिलेगी एकासमी, देखो मोनोलिथिक अशोकन पिलर भी मिलता है, स्तूप भी है सांची में, स्तूप भी है और उसके बाद मोनोलिथिक पिलर भी, और भी बहुत कुछ है, ठीक है। सांची के स्तूप को क्या माना जाता है? द ग्रेट स्तूप माना जाता है, द ग्रेट स्तूप माना जाता है, समझ में आया। उसके बाद द ग्रेट स्तूपा को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में कब डाला गया? 1989 में। कब डाला गया? 1989 में। उसके अलावा भारत का प्रथम सौर शहर बन गया, सौर ऊर्जा पर चलने वाला, यानी वो जी शून्य, शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन बनाने में, ठीक है। मदद किसका लिया? बहुत इंपॉर्टेंट, आईआईटी कानपुर का मदद लिया, ठीक है ना, आईआईटी कानपुर का मदद लिया। देखो एक योजना है कहाँ पे? सांची के निकट नागौरी में, नागौरी में 3 मेगावाट की क्षमता है सौर परियोजना, उसी से काम चल जाता है। बट भविष्य में सांची के पास एक गुलगांव में बनने वाला है, इससे तो ये एक्स्ट्रा ही बना लेंगे, ठीक है। अब मोढेरा, देखो ये तो, तो पूरा शहर, लेकिन अगर पहला गांव पूछा जाए तो मोढेरा जो कि गुजरात में है। कहाँ पे? गुजरात में, गुजरात में है। गुजरात के इस गांव को, को क्या नाम हो जाता है? सूर्यग्राम बोला जाता है, सूर्यग्राम, ठीक है ना। यहाँ देखो, और सूर्यग्राम जो सॉरी सूर्यग्राम परियोजना है, मोढेरा का सौरीकरण इसी कारण हुआ था, ठीक है। और उसके कारण मोढेरा के इस से मोढेरा भारत का प्रथम शुद्ध नवीकरणीय ऊर्जा उत्पादक बन गया है। NCERT को डीम्ड यूनिवर्सिटी का दर्जा, डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी का दर्जा दिया गया। किसको? NCERT को। कौन देते हैं? यूजीसी देते हैं। कौन देता है? यूजीसी देते हैं, याद रखना आप लोग, ठीक है। अब ये भी अक्सर थोड़ा सा डीप पूछे कि NCERT को किस श्रेणी में दिया गया? डी नोवो की श्रेणी में डीम्ड विश्वविद्यालय का दर्जा दिया है, ठीक है। मतलब वो डी नोवो का मतलब ऐसे संस्थान होते हैं जो ज्ञान के विशिष्ट और उभरते हुए क्षेत्र में शिक्षण और अनुसंधान पे केंद्रित करते हैं। अगला क्या है? स्वच्छ वायु सर्वेक्षण। क्या है? स्वच्छ वायु सर्वेक्षण यानी NCAP, national clean air programme. ध्यान देना, national clean air programme. Focus क्या है कि 2024 तक, अगले पाँच वर्ष, क्योंकि 2019 में आया था, 2024 तक जो दो मेन पर्टिकुलेट मटेरियल है 2.5 और 10, इसके स्तर में 20 से 30 प्रतिशत तक का गिरावट करना। ध्यान देना, नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम क्या है? नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम ये आया 2019 में। इसमें लिखा हुआ था कि अगले पाँच साल में जो दो पर्टिकुलेट मटेरियल है 2.5 और 10 है, इसको 20 से 30 प्रतिशत तक कम करना है, जिससे वायु के गुणवत्ता में और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट मिले। अब देखो रैंकिंग दिया जाता है किस दिन? International day of clean air for blue sky के दिन, ठीक है ना। International day for clean air for blue sky survey का परिणाम घोषित किया गया। श्रेणी वन में क्या है? 10 लाख के अधिक पॉपुलेशन वाले आते हैं, इसमें इंदौर टॉप किया, ध्यान देना। सेकंड नंबर पे आगरा, यूपी का आगरा। अगर सेकंड, वो अब सेकंड तीन से दस लाख में, दस लाख से ऊपर वाले में आगरा किया है यूपी में टॉप, यूपी में। यहाँ पे यूपी में कौन टॉप किया? मुरादाबाद, वैसे अमरावती है। उसके बाद नीचे तीन से कम लाख वाले में कौन टॉप किया है? परवानू टॉप किया है, परवानू, याद रखिएगा। यूपी में देखो आगरा है सेकंड स्थान पे, यहाँ पे मुरादाबाद में भी सेकंड स्थान पे तीन से दस लाख में, तीन से कम लाख में रायबरेली टॉप पे आता है। यहाँ पे सेकंड स्थान पे वाराणसी, मतलब टॉप टेन में बस एक है, यहाँ पे टॉप टेन में कई सारा है। भारत मंडपम, अगला क्या है? भारत मंडपम। देखो ये तो आपने जरूर सुना होगा, जी ट्वेंटी के मीटिंग में जरूर सुना होगा। जी ट्वेंटी के बारे में आपको क्या क्या याद रखना वो हम current affairs में करेंगे जब जब हम लोग इंटरनेशनल में करेंगे। सबसे पहले जी ट्वेंटी के जो जिनको बनाया गया अफ्रीकन यूनियन के, आप उनका देश याद रखना, वो शायद कोमोरस के है, ठीक है। उनका नाम याद रख लेना, मीटिंग कहाँ हुआ था? अपने राज्य में जो भी मीटिंग हुआ था उसका तो कर ही लेना, यूपी में जो जो हुआ था। अब समझो, दिल्ली में जहाँ पे उसका मीटिंग हुआ था वो प्रगति मैदान में हुआ था ना। प्रगति मैदान में जिस जगह पे हुआ था उसका नया नाम रखा गया है, जिसका नाम है भारत मंडपम। क्या है? भारत मंडपम। देखो एक्चुअली इसका नाम है आई ई सी सी। क्या नाम है? I E C C, international exhibition cum convention centre, यानी अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी सह सम्मेलन केंद्र है, न्यू दिल्ली के प्रगति मैदान में है और इसी का नाम भारत मंडप रखा गया। देखो बहुत दिन से ये बहुत बेकार जर्जर पड़ा था, इसको बनवाया गया, फिर से अच्छे से बनाया गया। भारत मंडपम जो वर्ड आया ना, वर्ड किन के नाम से आया है? देखो भगवान बसवेश्वर थे, भगवान बसवेश्वर, इनका एक मंडप था अनुभव मंडपम, वहां से क्या आया, वहां से मंडपम वर्ड लिए हैं। ये एक्चुअली भगवान बसवेश्वर बारहवीं सदी में भगवान बसवेश्वर में कर्नाटक के समाज सार्वजनिक समारोह के लिए एक मंडप स्थापित किया गया, तो वहीं से नाम है अनुभव मंडपम से क्या नाम आया, भारत मंडपम। ठीक है, भारत मंडपम। और इसके अलावा ये लगभग 123 एकड़ क्षेत्र के साथ आई ई सी सी परिसर को भारत का सबसे बड़ा एम आई सी ई सेंटर है, meeting incentive conference and exhibition. ठीक है ना, जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन यहीं पे हुआ, याद रखिएगा। उसके अलावा एक चीज़ और याद रखिए, भारत की सबसे ऊंची नटराज की मूर्ति, वर्ल्ड टॉलेस्ट नटराज स्टैचू, ये भारत मंडपम में स्टैब्लिश की गई है। ठीक है, ये 28 फीट की है। नटराज क्या है? नृत्य की हुई मुद्रा की, जो भगवान शिव का जो ऐसा स्टैचू है, लगता है कि भगवान शिव डांस कर रहे हैं। ये आठ धातु से बनाया गया होता है, स्वर्ण, रजत, सीसा, तांबा, टीन, पारा, लोहा और जस्ता, याद नहीं करना है। इस मूर्ति को तमिलनाडु के तंजावुर जिले स्थित स्वामी मल्लाई में मूर्तिकार राधा कृष्ण स्थापति और उसके दल द्वारा सात महीने के रिकॉर्ड समय में बनाया गया। किस टेक्नोलॉजी से बनाई गई है? लॉस्ट वैक्स कास्टिंग विधि, लॉस्ट वैक्स कास्टिंग विधि। क्लियर? तो समझ गए एकदम। अब अगला है भारत प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना, देखो ऐसे आदमी के पे फोकस किया गया है जो हाथों और उपकरणों की सहायता से कार्य करते हैं, यानी सेल्फ एम्प्लॉयड है। ठीक है ना, खासकर इसमें कारीगर आते हैं और शिल्पकार आते हैं, उनके लिए एक स्कीम लाया गया है प्रधानमंत्री विश्वकर्मा। इसमें मेनली चार लोग हैं मुख्यतः, मतलब चार लोग नहीं और भी लोग हैं, जैसे लोहार, स्वर्णकार, कुम्हार, बरई, मूर्तिकार, ये सब। ठीक है, ये कब आया ये समझिए। ये एक सबसे पहले बहुत इंपॉर्टेंट सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, सेंट्रल स्पॉन्सर नहीं, केंद्रीय क्षेत्र स्कीम है। और ये सत्र सेवेंटी सेवन स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर संबोधित किया गया विश्वकर्मा स्कीम, और ये पूरा का पूरा भारत सरकार इसमें पैसा दे रही है। तेरह हज़ार करोड़ की बात की है। ये एम एस एम ई, उसके अलावे कौशल विकास एवं उद्यमशीलता मंत्रालय और उसके बाद वित्त मंत्रालय की वित्तीय सहायता विभाग से दिया गया है। नोडल मिनिस्ट्री कौन है? एम एस एम ई क्या है? नोडल मिनिस्ट्री है, याद रखिए। टैगलाइन क्या है? सम्मान सामर्थ्य समृद्धि, सम्मान सामर्थ्य समृद्धि। ये टोटल पाँच साल के लिए 2023-24 से लेकर 27-28 तक के लिए। प्रथम चरण में मेन फोकस किया जा रहा है 18 पारंपरिक व्यवसाय पे, जैसे बढ़ई वगैरह, इस पे। मुख्य उद्देश्य क्या है? सबसे पहले कारीगरों और शिल्पकारों को विश्वकर्मा के रूप में मान्यता प्रदान करने के माध्यम से इस योजना के तहत सभी लाभों को प्राप्त करने हेतु एलिजिबल बनाना, ठीक है। स्किल अपग्रेडेशन करना, उनका क्षमता और उत्पादकता बढ़ाना, ये सब। इसके लिए एक पीएम विश्वकर्मा प्रमाण पत्र या आईडी कार्ड प्रदान प्रदान किया जाएगा, ठीक है। और योजना के तहत सभी लोगों को पात्र बनाया जाएगा। उसके अलावा याद नहीं रखना है, ठीक है। त्रिस्तरीय कार्यान्वयन फ्रेमवर्क है, ये है तहत लाभार्थियों को कोलैटरल मुक्त एंटरप्राइजेस विकास, ये बहुत है। अगर कोई जिनको ये सब आता है उसका एक फैक्ट्री बना, इंटरप्राइज बनाना चाहता है तो सरकार उसको लोन देगी, कोलैटरल फिर कुछ गिरवी नहीं रखा जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगला है प्रथम एवीडीएम माइक्रोसाइट। देखो इतना तक रहने देते, नेक्स्ट वीडियो में हम आगे का डिस्कस करेंगे। हमने आठ पेज इसमें डिस्कस किया, ठीक है। चलिए thank you, thank you so much, thank you so much. देखो माइक्रोसाइट, ठीक है, प्रथम एवीडीएम, देखो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन तो हमने आप डिस्कस किया ही था। इसके लिए क्योंकि हर क्षेत्र में सारे बड़े-बड़े हॉस्पिटल तो पहुंच नहीं सकते, इसीलिए इसीलिए नेशनल हेल्थ अथॉरिटी यानी राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण ने क्या किया है, माइक्रोसाइट बनाने के पे विचार किया है। माइक्रोसाइट छोटे-छोटे एरिया में बनाया जाएगा। इसके अंतर्गत अभी 100 माइक्रोसाइट बनाने की बात की गई, उसमें जो सारे जो फैसिलिटी होंगे ना स्वास्थ्य रिलेटेड वो सब मिलेंगे। पहला माइक्रोसाइट कहाँ पे बनाया जा रहा है? आइजॉल मिजोरम में। कहाँ पे? आइजॉल मिजोरम में, याद रखना। तो मिजोरम माइक्रोसाइट की शुरुआत करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। ठीक है, और एक और चीज़, ए डी वी एम जो डिजिटल मिशन है आयुष्मान भारत का, लागू करने के लिए youth for action, youth for action को इंटरफेसिंग एजेंसी के रूप में नियुक्त किया गया कि यूथ फॉर एक्शन मिजोरम में, मिजोरम में ए वी डी एम के लिए कौन सी एजेंसी है इंटरफे-, इंटरफेसिंग एजेंसी, ये है यूथ फॉर एक्शन। अगला क्या है, इंडिया स्मार्ट सिटीज अवार्ड प्रतियोगिता 2022 का रिपोर्ट है, ठीक है। इसमें क्या हुआ, चौथा संस्करण है। ये कौन सी मिनिस्ट्री, क्योंकि यहाँ पे स्मार्ट सिटीज की बात करें तो हमारा जो मिनिस्ट्री है, कौन से मिनिस्ट्री की बात करें तो शहरी, शहरी कार्य मंत्रालय और आवासीय मंत्रालय दोनों एक ही मंत्रालय हैं। इन्होंने क्या की विजेताओं का घोषणा की। यहाँ पे प्रदर्शन देखो, राष्ट्रीय स्मार्ट सिटी अवार्ड में बात करें शहर में इंदौर पहला आता है, आगरा थर्ड आता है। राज्य के पुरस्कार में मध्य प्रदेश पहला आता है और यूपी थर्ड आता है। राजस्थान और यूपी का समान मार्क्स है। चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश में टॉप आता है। उसके बाद अगला क्या current affairs है, अमृत भारत स्टेशन योजना। देखो स्टेशन को एक वर्ल्ड क्लास स्टेशन बनाने के लिए आधुनिकीकरण करने की नियुक्ति की गई है केंद्रीय रेल मंत्रालय के द्वारा, ठीक है ना। इसमें टोटल कितने रेलवे स्टेशन को चुना गया, ये मेन याद रखिए। टोटल जो शुरुआत में किया गया 508 रेलवे स्टेशन, बाद में ऐड किया जाए गया 508 रेलवे स्टेशन, जिसमें सबसे ज़्यादा कहाँ से था, यूपी से सबसे ज़्यादा 55 और बिहार से उन्नीस उनचास थर्ड नंबर पे। उसका याद करनी, राष्ट्रीय बहुयामी बहुआयामी गरीबी सूच्यांक एक प्रगति समीक्षा, ठीक है। अब देखो ये रिपोर्ट निकालती कौन है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, ठीक है ना। तो ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट निकालती है। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में एक इंडेक्स है जिसका नाम है मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स, बहुआयामी गरीबी सूचकांक, ठीक है ना। ये सबसे व्यापक रूप से गैर मुद्रीय नॉन मॉनेटरी गरीबी सूचकांक है। तीन आयाम पे फोकस किया जाता है, स्वास्थ्य, शिक्षा और रहन सहन। स्वास्थ्य, शिक्षा, रहन सहन, ठीक है। अब याद, भारत में जो बहुआयामी गरीबी सूचकांक है उसका कार्यान्वयन कौन करता है, नीति आयोग। ध्यान देना, नीति आयोग। यहाँ पे आप थोड़ा सा देख लेते हैं। अब राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक एक प्रगति समीक्षा क्या है, एक प्रोग्रेस रिव्यू, ये द्वितीय संस्करण है। पहला वाला 2021 में आया था। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2019 से 21 पे आधारित है, ये मेन फोकस है, रखिएगा आप लोग। उसके अलावा यहाँ पे देखो सबसे ज़्यादा दो, ये रिपोर्ट में क्या दिया है कि 2015-16 से लेके उन्नीस इक्कीस के मध्य में रिकॉर्ड कितने मिलियन लोग, 13.5 करोड़ इतने लोग गरीबी से मुक्त हुए हैं, ठीक है, मुक्त हुए हैं। सबसे ज़्यादा कहाँ पे हुआ है? यूपी में हुआ है। सेकंड नंबर पे बिहार में गरीबी से मुक्त हुआ है। ये बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, डेटा है, इंपॉर्टेंट रखिए। यहाँ पे अभी भी 2015-16 में देखते हैं यूपी में इतना परसेंट गरीब था, अब सिर्फ बाईस दशमलव तिरानवे प्रतिशत गरीब है। बिहार में तैंतीस दशमलव छिहत्तर। तो डेटा याद रखना है, बाईस दशमलव तिरानवे प्रतिशत है, बिहार में तैंतीस दशमलव छिहत्तर। बिहार टॉप आता है गरीबी, सबसे ज़्यादा गरीब लोग। केरल में सबसे कम है। और केंद्र शासित प्रदेश बात करें तो सबसे ज़्यादा है दादर नगर हवेली, सबसे कम है पुडुचेरी। सबसे कमी, सबसे जल्दी मतलब तेज़ी से कमी कहाँ हुआ है? यूपी में, फिर बिहार में, फिर एमपी में, फिर उड़ीसा में, फिर राजस्थान में। यहाँ पे कमी देख लो, बिहार में बहुआयामी गरीबी जनसंख्या में कमी कितना प्रतिशत हुआ? अठारह दशमलव तेरह, यहाँ पे पंद्रह दशमलव चौवन। उसके अलावा उत्तर प्रदेश की बात करें तो सबसे ज़्यादा अभी भी गरीब सबसे ज़्यादा कहाँ पे? बहराइच में, बहराइच में, सबसे कम गाजियाबाद में, ठीक है। यहीं तक रहने दे रहे हैं इसमें, क्योंकि इसमें से एक दो पेज मिसिंग है तो मैं उसको कहीं से ढूंढता हूँ। थर्टी सेवन नंबर पेज के बाद यहाँ पे सीधा है फोर्टी पेज, यानी एक पेज यहाँ से गायब है जिसमें थर्टी एट थर्टी नाइन होगा। फिर यहाँ पे फोर्टी वन है, ठीक है। फिर यहाँ पे सीधा फोर्टी फोर है, ठीक है। तो बा-, एक बारी मैं उन दोनों पेज को कहीं से लेता हूँ, उसके बाद, उसके बाद कहीं पे गैप नहीं है, तो उसके बाद हम करेंगे। दो वीडियो हमारा हो चुका है, फोर्टी सारे पेज है अब, ठीक है। दो वीडियो हो चुका है। अ, अब हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, बाकी हम कवर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you so much.